साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके ही चैनल socialbiku पे। काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपके साथ साझा करने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से, तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया हुआ है तो इस चैनल को Subscribe करिए ताकि हमारा भविष्य का आने वाला Update आपसे कोई मिस होने ना पाए। और साथ ही साथ जो EPS 95 Pensioners के लिए हमारा प्रयास है उसे और मजबूत करने का कोशिश करिए, तो चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिए। साथ ही साथ आपको बताता चलूँगा, जो भी इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ साझा करते हैं उस इन्फॉर्मेशन को अगर आप पढ़ना चाहें तो आप जाके वेबसाइट है W W W dot socialbiku, S O C I A L B I K U dot co, C O पे जाके भी पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी निकल के आ रही है, जो कि आप देख सकते हैं जानी मानी पत्रिका, पत्रिका है, न्यूज़पेपर है। अ, इसका नाम बताने की जरूरत नहीं, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आप क्लियरली इस इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं यहाँ पर। और यह खबर है कि ईपीएस के तहत 3000 हो सकती है न्यूनतम Pension. जी हाँ, कर्मचारी Pension स्कीम ईपीएस के तहत मिलने वाले Pension की न्यूनतम राशि में बढ़ोतरी हो सकती है। अभी ईपीएस के तहत मिलने वाली Pension की न्यूनतम राशि प्रति माह 1000 रुपये है। इस राशि को बढ़ाकर 2000 रुपये या 3000 रुपये प्रति माह तक किया जा सकता है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO के सीबीटी ने पिछले साल ही ईपीएस के तहत मिलने वाली Pension की न्यूनतम राशि में बढ़ोतरी की सिफारिश की थी, लेकिन उस पर कोई फैसला नहीं लिया गया था। हाल ही में संसद की स्थायी समिति की ओर से इस मामले में जल्द फैसला लेने के निर्देश के बाद श्रम मंत्रालय में हलचल तेज हो गई है। सूत्रों के मुताबिक 1000 रुपये की मासिक Pension को 3000 रुपये करने पर सरकारी खजाने में 15,000 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। इस मामले में फैसले पहले वित्त मंत्रालय से भी सलाह ली गई जाएगी। उल्लेखनीय है कि कर्मचारियों के वेतन से कटने वाला पीएफ का एक भाग Pension फंड में चला जाता है। कर्मचारी के रिटायर होने पर पीएफ से एक मुश्त राशि मिल जाती है और Pension के मद में जमा राशि के आधार पर मासिक Pension का निर्धारण किया जाता है। अभी ईपीएस के तहत मासिक Pension की अधिकतम राशि सात हज़ार पाँच सौ रुपये है। और यहाँ पर आप देखिए कि अभी एक हज़ार रुपये है न्यूनतम Pension. मासिक Pension EPFO trustee board ने पिछले साल की थी राशि में बढ़ोतरी की सिफारिश। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये आप देख सकते हैं कि तीन हज़ार रुपये करने की बात चल रही है और हलचल काफ़ी तेज हो चुकी है श्रम मंत्रालय में। इसके ऊपर जल्द ही कोई निर्णय लिया जा सकता है। ईपीएस के तहत जल्द ही Pension जो है बढ़ाई जा सकती है। तीन हज़ार रुपये करने की पूरी संभावना प्रबल दिखती है। तो आप भी अपने राय अवश्य ही Comment में हमें दीजिएगा। अधिक से अधिक लोगों तक इसको Share कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अवेयर हो सकें। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे नए Update नई जानकारी के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिए। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।